मायपुरी न्यूज दिल में आपका स्वागत है मैं हूँ छवी आईए देखते हैं बॉलिवुट की खबरे फटा फट तैमूर को लंदन छोड मुंबई लोटी करीना कपूर खान करीना कपूर यूरप में परिवार के साथ हॉलिडे पर हैं करिश्मा कपूर ने करीना कपूर तैमूर की हॉलिडे की कई तस्वीरें शेयर की थी इस बीच करीना को यूरप से मुंबई आना पड़ा उनके साथ परिवार का कोई दूसरा सदस्य साथ नहीं आया है करीना कपूर 12 घंटे के लिए मुंबई वापस आई है उनके साथ बेटा तैमूर और पती साफ अली खान साथ नहीं लोटे है करीना कपूर मुंबई में अपने नए रियालिटी शोर डांस इंडिया डांस के शूट के लिए वापस आई है करीना प्रोफेशनल कमेट्मेंट पूरा करने में बहुत परफेक्ट है ऐसे में अपनी वेकेशन के टाइम जब करीना को शूट के लिए आना पड़ा तो वो यॉरप से महस 12 घंटों के लिए लोटी है GMA 2019 में चाया देपिका पादुकोन का ग्रीन आउटफिट देपिका पादुकोन इस समय नियो यॉक और मुंबई के अलग-अलग इवेंट्स का हिस्सा बन रही है बुदवार शाम देपिका पादुकोन मुंबई में हुए क्राजिया मिलेनियल एवोर्ट्स 2019 में पहुँची इस इवेंट में देपिका बेहत खुबसूरत ग्रीन ड्रेस में नज़र आई ये गाउन फैशन ब्रैंड अशी स्टूडियो का डिजाइन किया हुआ है और उनके होट कुटॉर कलेक्शन 2019 से है देपिका ने इस खुबसूरत ग्रीन आउट्फिट के साथ ग्रीन हाई हील्स और मैचिंग ज्वैलरी पहनी थी और बालों को लो पोनी टेल में बांधा था देपिका का पूरा लुक बेमिसाल था अपने इस लुक को इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए देपिका ने लिखा विश्व पर्यावरन दिवस के लिए बस थोड़ा ही लेट हूँ इस पोस्ट के कमेंट सेक्शन में फैंस देपिका की खूब तारीफें कर रहे हैं इस एवार्ड शो में देपिका के अलावा बॉलिवुट के नए जनरेशन के स्टार्स जैसे अनन्या पांडे जानवी कपूर सिधान चतुरवेदी विकी कौशल संग अन्नी सितारे भी पहुँचे थे इन सभी ने एक यादगार सेल्फी ली देपिका के अलावा जीये में 2019 में जानवी कपूर भी पहुँची थी अपने पिंक पैंट सूट में जानवी कपूर ग्लामरिस लग रही थी अनन्या पांडे अपने ब्लाक गाउन में गजब धा रही थी अनन्या ने डिजाइनर गल्या लाहो की बनाई ड्रेस को पहना जो बहत खुबसूरत थी विकी कौशले सेवार्ट शो में लाइट ब्रीन सूट में नजर आये विकी का ये स्टाइल कमाल का था फिल्म कभीर सिंग की स्क्रीनिंग में शामिल हुए बॉलिवुड चार्ज जिसमें शाहिद के पिता, भाई, पत्नी के साथ बॉलिवूड के भी कई सितारे पहुचे अनिल कपूर इस अंदास में पहुचे उन्होंने वहाँ पोस्त भी दिये शाहित कपूर की पत्नी सफेड ड्रेस में स्क्रीनिंग में पहुची आदिति पंचोली अपनी पत्नी जरीना वहाब के साथ पहुचे फिल्म की स्क्रीनिंग में पिता पंकच कपूर भी पहुचे उनके साथ शाहित की बहन सना कपूर भी नजर आई शाहित कपूर और कियारा आडवानी ने अपनी फिल्म की स्क्रीनिंग में पोस भी दिये दिगज अभिनेता जावेज जाफरी भी पहुँचे प्रनूतन बहल भी इस स्क्रीनिंग में पहुँची नोरा फतेही इस अंदाज में फिल्म देखने पहुँची अपार शक्ति खुराना भी इस स्क्रीनिंग में नज़र आए आइटम नंबर के टैक को लेकर खान के ट्रिगडी पर भढ़की कृती सैनन बॉलिवूड अक्टर्स कृती सैनन को आइटम नंबर टैक से परेशानी है और कृती के अनुसार या भिनेत्रियों के लिए थोड़ा अपमान जनक है कृती ने कहा कि इन सौंग को लोग आइटम नंबर क्यों कहते हैं मुझे समझ नहीं आता ये अच्छी वाइप्स नहीं देता है ये सिर्फ डांस नंबर्स हैं जो फिल्म के entertainment factor के चलते फिल्मों में होता है और इन सौंग को आइटम नंबर नहीं कहा जाता तो फिर लड़कियों के मामने में ऐसा क्यों है इस तरह के mindset में बदलाओ की जरूरत है ये है टाइगर शॉफ की फिल्मों का secret success बॉलिवुड आक्टर टाइगर शॉफ ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म हीरो पंती से की थी टाइगर शॉफ ने अपने 5 साल के करियर में कुल 6 फिल्में की और तकरीबन सभी फिल्में बॉक्स ओफिस पर ठीक ठाक कमाई करने में काम्याब रही टाइगर शॉफ की फिल्मों को आक्टिंग के चलते कभी खास सराहना नहीं मिलती है तो फिर ऐसा क्या है कि जिसके चलते उनकी फिल्में बॉक्स ओफिस पर हिट हो जाती है फिल्म में टाइगर जबरदस्त अक्शन करते नजर आते हैं और क्योंकि उनकी फिजिक काफी लचीली है तो डांस करने में भी उन्हें खास दिकत नहीं आती है इसके अलावा जो कुछ बचा हुआ हिस्सा है उसे फिल्म की कहानी और टाइगर शौफ की आक्टिंग सभाल लेती है हीरो पंती, बागी, मुन्ना माइकल, बागी 2, स्टूडेंट आफ दे यर 2 ये सारी की सारी फिल्में टाइगर इसी फॉर्मूले के आधार पर बॉक्स ओफिस पर चला पाने या कलेक्शन निकाल पाने में काम्याब रहे हैं माही गिल अपनी पहली वेब सिरीज फिक्सर के सेट पर क्लाइमेक्स की शूटिंग कर रही थी घटना शाम लगभग साड़े चार बजे की है शूटिंग के दोरान जब हमला हुआ तो उस वक्त माही गिल के अलावा शो में अभिने कर रहे तिगमान शुधूलिया टीवी अभिनेता शबीर एहलूवालिया भी मौजूद थे लोकेशन पर घुसकर उतपाद मचाने वालों के हाथों में रॉड और डंडे थे लोकेशन पर शूटिंग की परमिशन ना होने का हवाला दे कर इन चारो गुंडों ने वहां कई लोगों को पीटा हमले में वेब सरीज के डियोपी संतोष थोडियाल के सिर पर गंभीर चो मगर सेट पर किसी ने जोर से लेडीज लेडीज की आवाज लगाई और फिर वो गुंडा किसी और तरफ मुड़ गया वरना जाने मेरा क्या होता अनुपम खेर ने याद किया दिलीब कुमार का स्ट्राडम मशूर अभिनेता अनुपम खेर अपने करियर के शुरुवाती दौर की दमदार फिल्म कर्मा के दौर को याद करके एमोशनल नजर आ रहे हैं फिल्म कर्मा के सेट पर दिगज अभिनेता दिलीब कुमार संग शूटिंग की बातों को याद किया अनुपम ने साल 1986 में आये फिल्म कर्मा के एक चित्र को शेयर किया इस तस्वीर की कैप्शन में अनुपम खेर ने लिखा डॉक्टर डैंग के साथ राना विश्व प्रताप सिंग की मशूर मुलाकात सुभाज घई की मशूर कृती कर्मा के शूटिंग का ये मेरा पहला दिन था मैं वास्तिक महान कलाकार दिलीब कुमार संग एक ही फ्रेम में होने के लिए काफी भैभीत घबराया हुआ और उत्साहित था अनुपम खेर ने लिखा उन्होंने कहा रिलाक्स ये महज आक्टिंग है हाला कि इससे मैं सहज नहीं हुआ लेकिन शॉट के बाद जब उन्होंने मेरी पीट थप थपाई तब मुझे लगा कि मेरा समय आ गया है दिलीब सहाब जैसा ना कोई है और ना कोई होगा वो भारत में अब तक के सबसे बहतरीन अभिनेता है अक्टर से सांसत बनी नुसरत जहा ने कोलकाता के बिजनसमैन निखिल जैन से शादी कर ली है कपल ने सोशल मीडिया पर दूला दुलन के लुक में पहली तस्वीर शेयर की है रेट कलर के लहगे में नुसरत बेहत खूपसूरत लग रही है दुलन के जोडे में नुसरत की पहली तस्वीर है जिसे खूप शेयर किया जा रहा है वही निखिल जैन और फाइट कलर की शेयरवानी में काफी हैंसम लग रहे है जिसे खूप शेयर किया जा रहा है मायापुरी नियूजल में इतना ही कुछ दिर में फिर हादर होंगे बॉलिवुड की तमाम अपडेट के साथ देखते रहे हैं मायापुरी कट